जय हिंद। आज भारतीयों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। भारतीय स्पेस एजेंसी इसरो ने आज चंद्रयान थ्री को लॉन्च कर दिया है। चंद्रयान थ्री दोपहर दो बजकर पैंतीस मिनट पर श्रीहरिकोटा के सतीश धवन सेंटर से लॉन्च हुआ। ये भारत का तीसरा मून मिशन है। चंद्रयान थ्री को चंद्रयान टू का फॉलो अप मिशन बताया जा रहा है। मिशन का मकसद है चाँद के दक्षिणी ध्रुव पर सॉफ्ट लैंडिंग करना। चंद्रयान थ्री को L V M three M four rocket से लॉन्च किया गया। इसे पहले G L S V M K three के नाम से जाना जाता था। इसी रॉकेट से स्पेस एजेंसी इसरो ने चंद्रयान टू को लॉन्च किया था। इसरो इससे पहले साल 2008 में चंद्रयान वन और 2019 में चंद्रयान टू लॉन्च कर चुका है। चंद्रयान वन में सिर्फ ऑर्बिटर था और चंद्रयान टू में ऑर्बिटर के साथ साथ लैंडर और रोवर भी था। चंद्रयान थ्री में ऑर्बिटर नहीं होगा, सिर्फ लैंडर और रोवर ही रहेंगे। इसरो ने इस बार भी लैंडर का नाम विक्रम और रोवर का नाम प्रज्ञान रखा है। चंद्रयान टू में भी लैंडर और रोवर के यही नाम थे। चंद्रयान थ्री को चंद्रयान टू का फॉलोअप मिशन बताया जा रहा है। इसका मकसद है कि चाँद के दक्षिणी ध्रुव पर लैंडर की सॉफ्ट लैंडिंग कराना है। चंद्रयान टू में विक्रम लैंडर की हार्ड लैंडिंग हो गई थी। तीन महीने बाद अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा ने इसका मलबा ढूंढा था। इसके चार साल बाद अब फिर इसरो चंद्रयान थ्री के जरिए लैंडर और रोवर को दक्षिणी ध्रुव पर उतारने की कोशिश करेगा। रोवर एक छह पहियों का रोबोट है जो लैंडर के अंदर ही होगा और लैंडिंग के बाद बाहर आएगा। इसरो ने जनवरी 2020 में चंद्रयान थ्री लॉन्च करने का ऐलान किया था। इसे 2021 में लॉन्च किया जाना था, लेकिन कोविड की वजह से इसमें देरी हो गई। चंद्रयान थ्री में चंद्रयान टू की तरह ऑर्बिटर तो नहीं होगा, लेकिन इसमें प्रोपल्सन मॉड्यूल होगा। इसी प्रोपल्सन मॉड्यूल के साथ लैंडर और रोवर जुड़े होंगे। जब मॉड्यूल चाँद की सतह से 100 किलोमीटर दूर होगा तब लैंडर इससे अलग हो जाएगा, लेकिन ये सब होने से पहले प्रोपल्सन मॉड्यूल चाँद के कई चक्कर भी काटेगा। चाँद पर लैंडर के उतरने के बाद इसी से रोवर बाहर आएगा। इस मिशन की लाइफ एक लूनर डे होगी। चाँद पर एक दिन पृथ्वी के चौदह दिन के बराबर होती है। चंद्रयान थ्री आज लॉन्च हो गया, लेकिन इसे चाँद तक पहुँचने में महीने भर से ज़्यादा का समय लगेगा। 2023 24 अगस्त को चाँद की सतह पर लैंड कर सकता है। हालाँकि ये तारीख आगे पीछे भी हो सकती है। हो सकता है कि सितंबर में भी हो। चंद्रयान टू को 22 जुलाई को लॉन्च किया गया था, लेकिन 6-7 सितंबर को विक्रम लैंडर की क्रैश लैंडिंग हो गई थी। चंद्रयान थ्री का भी वही मकसद है जो चंद्रयान टू का था, यानी चाँद के दक्षिणी ध्रुव पर सॉफ्ट लैंडिंग करना। इसरो के इसरो के इस तीसरे मून मिशन की लागत करीब 615 करोड़ रुपए बताई जा रही है। इसरो के मुताबिक चंद्रयान थ्री के तीन मकसद हैं। पहला, विक्रम लैंडर की चाँद की सतह पर सुरक्षित और सॉफ्ट लैंडिंग करना। दूसरा, प्रज्ञान रोवर को चाँद की सतह पर चलाकर दिखाना और तीसरा, वैज्ञानिक परीक्षण करना। अगर चंद्रयान थ्री का लैंडर चाँद की सतह पर सॉफ्ट लैंड कर जाता है तो ऐसा करने वाला भारत चौथा देश होगा। इससे पहले अमेरिका, रूस और चीन चाँद की सतह पर लैंडर उतार चुका है। हालाँकि दक्षिणी ध्रुव पर लैंडर उतारने वाला भारत पहला देश होगा। आज तक किसी भी देश ने दक्षिणी ध्रुव पर लैंडर को नहीं उतारा है। भारत से पहले चीन ने ऐसा करने की कोशिश की थी। चीन की चांग ई फोर यान दक्षिणी ध्रुव से कुछ दूरी पर उतरा था। जिस तरह से पृथ्वी का दक्षिणी ध्रुव सबसे ठंडा, इसकी पुष्टि पहले हुए मून मिशन में भी हो चुकी है। अगर चंद्रयान थ्री के नज़रिए से दक्षिणी ध्रुव पर पानी और खनिज की मौजूदगी का पता चलता है तो ये अंतरिक्ष विज्ञान के लिए बड़ी कामयाबी होगी। यही वजह है कि अमेरिका की ये स्पेस एजेंसी नासा भी दक्षिणी ध्रुव पर जाने की तैयारी कर रही है। अगले साल नासा इस हिस्से पर अंतरिक्ष यात्रियों को उतारेगा। अप्रैल 2019 में नासा की एक रिपोर्ट आई थी। इस रिपोर्ट में कहा गया था कि चाँद के इस अनदेखे हिस्से पर पानी होने की संभावनाओं के कारण ही यहाँ अंतरिक्ष यात्री भेजे जाएँगे। नासा के मुताबिक चाँद पर लंबे समय तक रिसर्च करने के लिए पानी बहुत ज़रूरी संसाधन है। नासा की रिपोर्ट में कहा गया है कि ऑर्बिटर से परीक्षणों के आधार पर कहा जा सकता है कि चाँद के दक्षिणी ध्रुव पर बर्फ़ है और यहाँ दूसरे प्राकृतिक संसाधन भी हो सकते हैं। फिर भी इस हिस्से के बारे में बहुत सी जानकारियाँ जुटाना बाकी है। उसी तरह चाँद का भी है। चाँद के दक्षिणी ध्रुव पर अगर कोई अंतरिक्ष यात्री खड़ा होगा तो उसे सूर्य क्षितिज की रेखा पर नजर आएगा, क्योंकि सूरज की किरणें दक्षिणी ध्रुव पर तिरछी पड़ती है। इस कारण यहाँ तापमान कम होता है। अनुमान के मुताबिक चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर तापमान 100 डिग्री से भी नीचे चला जाता है। पहले चंद्रयान टू और अब चंद्रयान थ्री के जरिए इसरो चाँद के दक्षिणी ध्रुव पर तक पहुँचने की कोशिश कर रहा है। ये चाँद की वो जगह है जहाँ अब तक कोई नहीं पहुँच सका है। ऐसा अंदाज़ा है कि हमेशा छाया में रहने और तापमान कम होने की वजह से यहाँ पानी और खनिज भी हो सकते।